हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। आज हम बनाएंगे Mango Kheer. आइए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने गैस पर एक पैन रखा है, इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच घी। घी हमारा मेल्ट हो गया है, इसमें हम डालेंगे आधा कप सेवइयाँ। सेवइयाँ जो मेरी है वो घर की बनी हुई है, आप इसमें मार्केट वाली सेवइयाँ भी ले सकते हैं। पहले हम सेवइयाँ को अच्छे से घी में एकदम स्लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। सेवइयाँ बहुत ही जल्दी से जलने लगती है, एकदम धीमी फ्लेम पर आप इसे हल्का हल्का सा रोस्ट करेंगे। मार्केट की सेवइयाँ आती है वो बहुत ही बारीक होती है, पतली सी होती है, बहुत ही जल्दी से वो जलने लगती है, रोस्ट हो जाती है। इसलिए आपने कौन सी सेवइयाँ ली है उस हिसाब से आप इसे रोस्ट करेंगे। हल्का सा कलर का चेंज हो जाए इतना हमें इसे रोस्ट करना है। यहाँ पर मैंने आधा कप सेवइयाँ ली है। सेवइयाँ की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आप खीर में ज़्यादा सेवइयाँ पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। लगभग चार से पाँच मिनट में सेवइयाँ हमारी अच्छे से रोस्ट हो गई है। इसका हल्का सा कलर चेंज हो गया है, थोड़ी थोड़ी सी गुलाबी से दिखने लगी है। गैस को हम यहाँ पर बंद कर देंगे। सेवइयाँ को रखते हैं हम अलग साइड में। मैंने यहाँ पर लिया है तीन पाव दूध। दूध में पहले हम एक उबाल आने देंगे। देखिए हमारे दूध में एक उबाल आ गया है और लगभग मैंने इसे सात से आठ मिनट तक दूध को अच्छे से उबाल लिया है। अच्छे से हमारा दूध थोड़ा सा उबल गया है। अब जो हमने इसमें सेवइयाँ रोस्ट करके रखी थी वो सारी हम दूध में डाल देंगे। अब दूध के साथ में हम सेवइयाँ को अच्छे से पकाएंगे। जैसे जैसे हमारी सेवइयाँ पकती जाएगी दूध हमारा गाढ़ा होने लगेगा। हमने पहले लगभग सात आठ मिनट तक दूध को थोड़ा सा गाढ़ा किया है, थोड़ा सा उबाला है। आप दूध को बिल्कुल भी उबालना नहीं चाहते हैं तो आप इसमें दूध में थोड़ा सा कस्टर्ड का पाउडर भी डाल सकते हैं, जिससे दूध हमारा जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा। ठंडे दूध में आप कस्टर्ड थोड़ा सा घोल लीजिए, उसे आप बाद में मतलब सेवइयाँ पकने के बाद में थोड़ा सा कस्टर्ड का पाउडर का दूध भी इसमें डाल सकते हैं। मैं इसमें कस्टर्ड पाउडर यूज़ नहीं कर रही हूँ। सेवइयाँ को पकने का समय डिपेंड करता है कि आपकी सेवइयाँ किस प्रकार से है, मोटी पतली सेवइयाँ। आप उसे हाथ लगाकर चेक कर लीजिए कि आपकी सेवइयाँ पकी तो है या नहीं, कच्ची तो नहीं लग रही है, उससे आपसे आप सेवइयाँ को पकाएंगे। दोस्तों मेरी आपसे एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। एक प्यारी सी कमेंट देके आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। देखिए मैंने लगभग दस मिनट तक सेवइयाँ को दूध के साथ में उबाला है। आप देख रहे हैं दूध भी हमारा काफ़ी हद तक गाढ़ा हो गया है और सेवइयाँ भी हमारी अच्छे से पक गई है। आप इसे हाथों से चेक करेंगे तो नरम नरम सी लगी, या तो आप खा कर देख लीजिए कि कच्चापन तो नहीं लग रहा है सेवइयाँ में। सेवइयाँ का जो दूध है वो अभी पतला लग रहा होगा आपको, गाढ़ा हो जाएगा ठंडा होने पे ये, ठंडा होने पे ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। सेवइयाँ हमारी अच्छे से पक गई है। अब हम इसमें डाल देते हैं मिठास के लिए शक्कर। मैंने यहाँ पर लगभग आठ से दस चम्मच शक्कर ली है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से शक्कर की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि हम कप से देखेंगे तो वन थर्ड कप हमने शक्कर ली है।
शक्कर हमारी घुलेगी तो थोड़ा सा दूध हमारा और पतला होगा। शक्कर को हम पहले अच्छे से घुलने देंगे। आगे हम खीर में मैंगो का यूज़ करेंगे क्योंकि हमारी खीर का नाम भी Mango Kheer है, तो उस हिसाब से ही आप शक्कर डालें क्योंकि आम हम उस पर डालेंगे तो आम से भी खीर में हमारी मिठास आएगी। देखिए शक्कर हमारी अच्छे से घुल गई है और शक्कर घुलने के बाद में मैंने पाँच से सात मिनट तक दूध को और उबाल लिया है और थोड़ा सा दूध हमारा गाढ़ा हो गया है। बस यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे और अब हम सेवइयाँ वाले दूध को अच्छे से ठंडा होने देंगे, रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने देंगे। आप चाहे ठंडा होने के बाद में इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। सेवइयाँ हमारी ठंडी हो रही जब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक आम लिया है। आम को हम पहले छील कर इसके पीस कर लेंगे। हमने आम के पीस कर लिए हैं। आम के पीस को मिक्सी में हम अच्छे से पीस कर इसकी प्यूरी तैयार करेंगे। सेवइयाँ भी हमारी अच्छे से ठंडी हो गई है। इसमें हम डाल देते हैं हमारी आम की प्यूरी। आम का टेस्ट आप जितना पसंद करते हैं उस हिसाब से आप आम की प्यूरी इसमें डाल सकते हैं। खीर की कंसिस्टेंसी भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। जितनी आप गाढ़ी पतली पसंद करते हैं उस हिसाब से आप खीर को रखेंगे। जैसे जैसे ये ठंडी होती जाएगी ये और भी गाढ़ी होती जाती है। फ्लेवर के लिए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर। दो से तीन इलायची को पीस कर पाउडर बना लिया है। साथ ही मैं डाल रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स, काजू और बादाम कटे हुए। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। Mango Kheer को हम सर्व करते हैं, बाउल में डाल लेते हैं हम खीर। सर्व करते समय आप इसमें ऊपर डालिए थोड़े से बारीक कटे हुए आम की पीसेस, कुछ ड्राई फ्रूट ऊपर से डाल दीजिए आप काजू बादाम की कतरन। आप मैंगो की खीर को फ्रिज में ठंडा करके खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस तरीके से आप भी मैंगो की खीर बनाइएगा। मुझे बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।